स्नान कब और कैसे करना चाहिए इन साथ बातों का रखे खास ध्यान वरना जीवन भर पच्छताओगे 1. स्त्री संग संभोग करने, बुरा सपने देखने, हजामत बनवाने और श्मशान भूमी में जाने पर वत्र सहित स्नान करना चाहिए 2. नन या निर्वत्र होकर कभी भी स्नान नहीं करना चाहिए 3. स्नान किये बिना जो पुन्य कर्म किया जाता है, वो निश्फल होता है और उस पुन्य कर्म को राक्षस ग्रहन कर लेते हैं 4. भूजन करने के बाद रोग रहने पर बहुत वस पहने हुए और अज्यात जलाशय में स्नान नहीं करना चाहिए 5. रात और संध्या के समय भी स्नान नहीं करना चाहिए लेकिन सोर्य ग्रहन या चंद्र ग्रहन के समय रातरी में भी स्नान कर सकते हैं 6. पुरुशों को नित्य सेर की उपर से स्नान करना चाहिए. सेर को छोड़कर स्नान नहीं करना चाहिए. सेर की उपर से स्नान करके ही देवकारिया तथा पित्रिकारिया करने चाहिए. साथ दूसरों के बनाए हुए सरोवर में सनान करने से सरोवर बनाने वाले का पाप सनान करने वालों को लगता है अतह उसमें सनान ना करें दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद आपका देन शुब हो